Hello viewers, welcome to my channel Angel Gabriel Tarots and this video I made for Libra. Tula rashi के लिए आप लोगों के मैसेज है कि इस December month में आ, बहुत ही प्रोमिनेंट मैसेज ये आ रहे हैं कि आपको अपने घर वालों के साथ, आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जो लव मेट हैं, सोलमेट्स हैं, जो आपके घर में चिल्ड्रन हैं, बच्चे हैं या कोई पेट है या जो मतलब जो भी आपके फैमिली मेम्बर्स हैं जो वाकई में आपको प्यार करते हैं, उनके साथ आप एक अच्छा समय बिताएँगे। हो सकता है कि कहीं आप घूमने चले जाएँ, हो सकता है कि आपको मन करे उनके साथ टाइम स्पेंड करने का। इससे क्या होगा कि आपको खुशी मिलेगी, टाइम स्पेंड होगा घर वालों के साथ बहुत ज़्यादा, इसमें ये दिख रहा है। अच्छे लोगों के साथ आपका मन करेगा कि चलो उनसे दोस्ती की जाए या अपने परिवार वालों के साथ कहीं टाइम स्पेंड करने जाएँ। आपको यहाँ भी मैसेज है कि बिजनेस में, आपके ऑफिस में कलीग्स में भी मिलजुल के काम करिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ना कि अकेले आ, मतलब डिसीजन ले रहे हैं और team work team work actually ज़रूरी है। तो कोई भी life में जो भी डिसीजंस लेने हो अकेले नहीं लेने हैं, आ, किसी को इन्वॉल्व कर सकते हैं। एक अच्छी energy दिख रही है। स्ट्रेंथ का card दो तीन बार यहाँ पे आया था मैसेज। तो एक जैसे होता है ना कि आ, मतलब एक काफ़ी पावरफुल फाइटिंग स्पिरिट है आपके अंदर। एक होता है ना अग्नि तत्व जिसको कहते हैं, अग्नि तत्व, फायर एलिमेंट बहुत हैवी रहेगा। तो ध्यान रखिएगा कि उसको बहुत राइट डायरेक्शन में ही रखिएगा, मतलब अच्छी चीज़ों के लिए फाइट करिए, अच्छे आ, कहीं गलत हो रहा हो तो उसके लिए फाइट करिए, तो ये चीज़ रहेगी। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि रॉन्ग वे में या रॉन्ग तरीके से फाइट मत करिएगा। फाइट अगर करना ही है, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि फाइटिंग हो सकती है, कहीं आपको कहीं ना कहीं आपको गुस्सा आ भी रहेगा बहुत ज़्यादा, तो वो जो फायर एलिमेंट है वो कहीं ना कहीं, और मुझे ज़्यादा लग रहा है कि परिवार वालों के आ, संग में कुछ, मतलब एक होता है ना कि अप, अपनों को बचाना खराब लोगों से, ये चीज़ रहेगी। तो अच्छी चीज़ है, ये positive एक एटीट्यूड दिखा रहा है आपका कि आप फाइट करना चाह रहे हैं गलत चीज़ के लिए, तो हट मतलब वो चीज़ लोग हटें या वो गलत सिचुएशन हटे, तो किसी भी तरीके से मेहनत करके एक अर्ज आपके अंदर आएगा कि मुझे नहीं है, मुझे मेहनत करनी है तो मेरी सिचुएशन परिवार वालों की अच्छी होगी, क्यों? क्योंकि मैं उनसे प्यार करता या करती हूँ। ये चीज़ इसमें दिख रहा है। आप बहुत इमोशनल रहेंगे अपने बच्चों के प्रति, अपने मदर के प्रति, अपने वाइफ के प्रति, या आपकी जो बहन है या वाइफ, मतलब आ, अगर आप एक मेल हैं तो, अगर आप एक फ़ीमेल हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो फैमिली मेम्बर्स के लिए आपका बहुत मन इमोशनल रहेगा, भावुक रहेंगे, उनकी केयर करेंगे, लविंग यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है।
उनकी देख रेख करना, इस चीज़ का फीलिंग इसमें आ रही है कि आपका रहेगा। स्ट्रेंथ का card जैसे मैंने बताया था, पहले भी आया था, उसमें स्ट्रेंथ अभी भी Angels मैसेज का ऐसे होता है ना कि शेर की जो स्ट्रेंथ होती है, एक, एक पावर होती है शेर के अंदर, वो एक ऊर्जा आपके अंदर विद्यमान है, वो है। और कहीं ना कहीं एक होता है ना कि अपनी सारी energy को एक जगह केंद्रित करना, तब काम करना, फोकस बनाना एक। यहाँ एक अच्छी एक हैबिट दिख रही है आपकी कि आप इस चीज़ को जानते हैं कि अपनी energy को कैसे केंद्रित करो, कैसे ध्यान लगाओ। तो ध्यान की मुद्रा में ज़रूर बैठिएगा। ध्यान की मुद्राएं बहुत सारी होती हैं, मेडिटेशंस करिए, इससे क्या होगा आपको और शक्ति मिलेगी। तो उससे आपको चीज़ें life में प्रॉब्लम सॉल्व होते, कई कई प्रॉब्लम सॉल्व होते हो जाती हैं, सॉल्व होने लगती हैं life में। तो ये ज़रूर से करिएगा। एक अच्छी ऊर्जा दिख रही है, इससे क्या होगा life में आपकी हैप्पीनेस रहेगी, खुशियाँ रहेंगी, जॉयनेस रहेगा। Angels आपको यहाँ ये भी मैसेज कर रहे हैं कि अपने आप को प्यार करना सीखें, अपना ख्याल रखना सीखें, अपने आप को मत भूल जाएगा और चक्कर में। अब जैसे आप एक अच्छा एक बैलेंस डाइट रखिए, तो प्रॉपर मेडिटेशन करिए, प्रॉपर पानी लीजिए, अच्छी चीज़ें देखिए, मनपसंद करिए चीज़ें करिए जो आपको अच्छी लगती हों। अपने आप को प्यार करना मत भूलिएगा, ख्याल रखिए अपना, तभी तो औरों का ख्याल रख पाएंगे। और पैशनेट बहुत है, मतलब अगर आप किसी पे, अगर आपका लॉयल्टी है आपकी काफ़ी, मतलब अच्छा relationship किसी किसी निभाने पर अगर आप आ गए तो उसको छोड़ने की कोशिश आप नहीं करते, कभी छोड़ते नहीं हैं उस व्यक्ति को। मतलब किसी से अगर रिश्ता निभाना है तो वो निभा के ही रहेंगे आप। आपका ये ये नहीं है कि चीटिंग कर, करेंगे, बस यही है कि अगला जना थोड़ा समझे इस चीज़ को, क्योंकि आप बहुत पैशनेट रहते हैं, इंटरेस्ट काम में आपका बहुत आता है। मतलब आपका professional यहाँ दिख रहा है कि जो भी प्रोफेशन होगा आपका, इंटरेस्ट देख के जिम्मेदारी से काम करने की एक हैबिट रहती है आप लोग की। तो वो चीज़ है, वो बात अलग है कि ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, लोग विश्वास नहीं कर रहे, वो बात अलग है, लेकिन ये आपकी एक हैबिट है, ये अच्छी हैबिट है और ये कहीं ना कहीं आगे जाके सक्सेस देगी। इस वक्त जैसे कि मैंने बताया कि टीम वर्क ज़रूरी है, अकेले कोई फैसले मत लीजिएगा। कोई बहुत ही अच्छा विश्वसनीय इंसान है, ऑफिस में हो चाहे आपके घर में हो, आप अपने लवमेट और सोलमेट के साथ बैठ के उसको उसको भी लगे कि हाँ आप इंपॉर्टेंस दे रहे हैं उस अपने इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने में, ये चीज़ ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि बूस्टअप होगा आपका relationship. आपको यहाँ पे अगर आपकी एक हैबिट है कि December में दिख रहा है कि चाहे जितना तूफान आ जाए लेकिन आप तस से मस नहीं होने वाले, ये चैलेंजेस को दिखा रहा है। कहीं ना कहीं चुनौतियाँ बहुत रहेंगी, तो जब भी चुनौतियाँ होती हैं तो वो कहीं ना कहीं सक्सेस की ओर ही ले जाती हैं। तो जाहिर सी बात है यूनिवर्स कहीं ना कहीं कोई न्यू पाथ खोल रही है आपके लिए। तो जहाँ हैं वहीं रहिएगा। ये नहीं किसी ने कुछ कह दिया या किसी ने कुछ बुरा भला कह दिया, कुछ लोग ये कह रहे हैं वो कर लो, ये कर लो, वो कर लो। आपका मन क्या कह रहा है वो करिएगा, क्योंकि आपसे बेहतर कोई नहीं जानता कि आपको क्या ज़रूरत है life में। तो जैसे तो जब तूफ़ान आता है तो वो पेड़ रह जाते हैं जो फ्लेक्सिबल होते हैं और वो पेड़ टूट जाते हैं जो अकड़ के पेड़ कहलाते हैं, जो मतलब खड़े रहते हैं अकड़ू जैसे। तो फ्लेक्सिबल होना life में बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कहीं आपको झुकना है तो कहीं झुकाव ज़रूरी है, कहीं पे जो है वो स्टैंड स्टिल ज़रूरी है, मतलब खड़े रहिए, डटे रहिए। तो जहाँ डटना है वहाँ डटे रहिए, जहाँ झुकना है वहाँ झुक जाइए, आपका काम बनना चाहिए। तो उससे क्या होगा, life में जो स्ट्रगल है वो धीमे धीमे आपके समझ में आने लगेगा कि कहाँ पे कैसे क्या करना है। यही स्ट्रगल है life में, समझदारी। तो आई थिंक इसमें मैसेज आपको क्लियर हुआ होगा। और जैसे मैंने बताया कि इससे नए रास्ते खुलेंगे आपके। तो I think the message is very clear from my angels. Thank you so much, thank you so much.